नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अजय मौर्य और मेरे चैनल पर आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए विज्ञान विषय का लेसन प्लान लेकर के आया हूं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात आप लोगों से कहना चाहता हूं कि दोस्तों, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए हैं अगर पसंद करते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों चलिए मैं पाठ योजना शुरू करता हूँ। सर्वप्रथम ऊपर आप पाठ योजना संख्या लिख देंगे और नीचे उस विद्यालय का नाम लिख देंगे जिस विद्यालय में शिक्षण कार्य के लिए गए होंगे। फिर उसके नीचे पांच कॉलम बना लीजिएगा। पांच कॉलम में पहला दिनांक, कक्षा, विषय, चक्र, अवधि। दिनांक के नीचे उस तिथि को अंकित कीजिएगा जिस तिथि में आप शिक्षण कार्य कर रहे हैं। जिस कक्षा को पढ़ा रहे हैं कक्षा के नीचे, जिस विषय का शिक्षण कार्य कर रहे हैं विषय के नीचे लिखिएगा, और जो आपका पीरियड होगा, चक्र होगा, उसको आप यहाँ लिख दीजिएगा, और उस और पीरियड की जो अवधि होगी आप उसको आप यहाँ लिख दीजिएगा अवधि के नीचे। दोस्तों, आज हमारा विषय है विज्ञान और हमारा प्रकरण है न्यूटन के गति के नियम। अब इसको हमने कक्षा आठ और नौ के लिए लिया है पढ़ाने के लिए, वैसे आप छः सात आठ सब में पढ़ा सकते हैं दोस्तों। अब प्रकरण के बाद आता है सामान्य उद्देश्य। सामान्य उद्देश्य में देखिए क्या रहेगा। नंबर एक, बच्चों में विज्ञान विषय के प्रति रुचि जागृत करना। नंबर दो, बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण उत्पन्न करना। नंबर तीन, बच्चों में तार्किक क्षमता का विकास करना। नंबर चार, बच्चों को विज्ञान और प्रौद्योगिकी के महत्व को बताना। नंबर पाँच, बच्चों में जिज्ञासा का भाव उत्पन्न करना। सामान्य उद्देश्य के बाद लिखा जाएगा विशिष्ट उद्देश्य। विशिष्ट उद्देश्य में क्या रहेगा? नंबर एक, बच्चे न्यूटन के गति के नियमों की जानकारी प्राप्त करेंगे। नंबर दो, बच्चे न्यूटन के गति के नियमों पर आधारित प्रश्नों को आसानी से हल कर सकेंगे। दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं Ajay sir ji चैनल को, और दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, और चैनल पर नए हैं तो उसको सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों शिक्षण विधि, विशिष्ट उद्देश्य के नीचे लिखा जाएगा शिक्षण विधि। शिक्षण विधि में प्रश्नोत्तर विधि है और स्पष्टीकरण विधि है। शिक्षण विधि के बाद लिखा जाएगा सहायक सामग्री। सहायक सामग्री में जो सामग्री आप ले जाएंगे शिक्षण कार्य को सरल बनाने के लिए उसको आप यहाँ दर्शा देंगे। तो देखिए हमने यहाँ गेंद लिया है और दो विभिन्न द्रव्यमानों के ईंट के टुकड़े तथा अन्य कक्षा उपयोगी उपकरण। इसके बाद दोस्तों पूर्व ज्ञान। पूर्व ज्ञान में बच्चे का पूर्व ज्ञान आप लिखेंगे। बच्चे यातायात के प्रचलित साधनों की सामान्य जानकारी रखते हैं। पूर्व ज्ञान के बाद प्रस्तावना। प्रस्तावना में तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। यहाँ किसी एक बच्चे को खड़ा करके प्रश्न करेंगे, यातायात के कौन कौन से साधन हैं? बच्चा बताएगा बस, कार, ट्रेन, टेम्पू आदि, हवाई जहाज आदि सब बताएगा।
अब दूसरा प्रश्न आप यही बना लेंगे कि टेम्पू और बस में किसे धक्का देना आसान होगा, तो बच्चा बताएगा टेम्पू को। अगला प्रश्न यही बनाइए, टेम्पू को धक्का देना आसान क्यों होगा? बच्चा बताएगा उसका द्रव्यमान कम है। अगला प्रश्न यहाँ बनेगा, द्रव्यमान कम रहने पर धक्का देने पर कम बल लगता है, यह किस नियम पर आधारित है? छात्र मौन हो जाएंगे, यही समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। इसके बाद हम उद्देश्य कथन कहेंगे। उद्देश्य कथन में बच्चों आज हम लोग न्यूटन के गति विषयक नियम की विस्तृत चर्चा करेंगे या अध्ययन करेंगे। इसके बाद प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप चार कॉलम बनाएंगे, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक कथन, छात्र कथन और श्याम पट्टकार। न्यूटन के गति के नियम। अब यहाँ हम प्रश्न करेंगे न्यूटन के गति के नियम के बारे में क्या जानते हो। अब छात्र अगर जानते होंगे तो कुछ बताएंगे और नहीं जानते होंगे तो मौन हो जाएंगे। अगर कुछ बताते हैं तो भी और नहीं बताते हैं तब भी आप स्पष्टीकरण के माध्यम से उनको पूरा डिटेल समझाएंगे। तो यहाँ देखिए, यांत्रिकी तीन प्राकृतिक नियमों पर आधारित है, जिन्हें पहली बार न्यूटन ने सन सोलह सौ छियासी ईस्वी में प्रसिद्ध प्रसिद्ध पुस्तक प्रिंसिपिया में लेखबद्ध किया। इसे न्यूटन के गति के नियम कहते हैं। न्यूटन के ये नियम गति विज्ञान तथा खगोल विज्ञान के मूल आधार हैं। न्यूटन के गति विषयक तीन नियम हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए दोस्तों, इसी से मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने के लिए। पहले मैं डेली लेसन प्लान एक डाल दिया करता था, लेकिन अब हफ्तों लग जाते हैं। कारण क्या है? आप लोगों की निराशा। जब वीडियो पे कोई लाइक नहीं रहेगा, एक दो पाँच लाइक पे कोई वीडियो कैसे बनाएगा, तो यही दिक्कत है दोस्तों। अगर अच्छा लगे तो लाइक करिए, नहीं डिसलाइक करिए। खराब रहेगा तो नहीं वीडियो डाला जाएगा, बंद किया जाएगा चैनल। लेकिन अगर अच्छा लगे तो उसका क्रिया प्रतिक्रिया आप लोगों को करना चाहिए, तो उसी के अनुसार आदमी मोटिवेट होता है आगे काम करने के लिए। अगर उसको बुरा लग, अगर लगेगा कि मान लीजिए नहीं लोग पसंद करते हैं, बंद कर देगा चैनल। हजारों लाखों चैनल हैं। अगला देखिए दोस्तों, अब न्यूटन के गति के तीन नियम हैं। तो तीन नियम में दोस्तों अब पहला नियम देखिए, अब यहाँ शिक्षण बिंदु में लिख देंगे पहला नियम या प्रथम नियम। अब अगला प्रश्न करेंगे, न्यूटन का गति विषयक प्रथम नियम क्या है? तो छात्र अगर जानते होंगे कुछ बताएंगे, नहीं तो मौन हो जाएंगे। स्पष्टीकरण में पूरी बात उनको समझाएंगे कि न्यूटन के गति विषयक प्रथम नियम को जड़त्व का नियम भी कहते हैं। इस नियम के अनुसार, अर्थात बताएंगे पहले नियम को जड़त्व का नियम कहते हैं। अब इस, इस यह नियम क्या कहता है तो बच्चों को बताएंगे कि यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो वह विराम अवस्था में ही रहेगी, और यदि एक समान वेग से सीधी रेखा में चल रही है तो वैसे ही चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। तो विराम अवस्था में यदि वस्तु है तो विराम अवस्था में रहेगी और गत्यावस्था में है तो गत्यावस्था में तब तक रहेगी दोस्तों जब तक कि उस पर कोई बाह्य बल न लगाया जाए। अब इसका उदाहरण भी आप बता देंगे कि चलती कार के अचानक रुकने पर उसमें बैठे यात्री आगे की ओर झुक जाते हैं। तो यह प्रथम नियम हो गया। इसके बाद आप द्वितीय नियम बताइए। शिक्षण विधि में द्वितीय नियम प्रश्न करेंगे, न्यूटन की गति का दू, दूसरा नियम बताओ। छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे। किसी वस्तु पर लगाया गया बल उस वस्तु के द्रव्यमान तथा उस वस्तु में बल की दिशा में उत्पन्न त्वरण के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो किसी वस्तु पर लगाया गया बल वस्तु के द्रव्यमान यम और त्वरण ए के गुणनफल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो देखिए दोस्तों, जब अनुक्रमानुपाती का चिन्ह हटाया जाता है और बराबर लगाया जाता है तो एक कांस्टेंट अपने तरफ से जोड़ना पड़ता है। तो यहाँ एफ इक्वल टू हो जाएगा के इंटू एम ए। अब जब प्रयोगिक से सिद्ध हो, होता है कि के का मान क्या होता है वन, के इस केस के लिए क्या होगा के इक्वल टू वन हो जाएगा। जब यहाँ वन रखेंगे तो एफ इक्वल टू एम हो जाएगा, अर्थात बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण, बल बराबर द्रव्यमान गुणे त्वरण। अब तीसरा नियम प्रश्न, न्यूटन के गति विषयक तृतीय नियम को बताओ। छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण बताएंगे कि प्रत्येक क्रिया एक्शन की उसके बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया रिएक्शन होती है, अर्थात प्रत्येक क्रिया के बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। यहाँ उदाहरण बताएंगे, बंदूक से गोली चलाने पर चलाने वाले को पीछे की ओर को धक्का लगता है, या दीवार में हम हाथ, अगर हाथ से दीवार में अगर हम चोट करें मारें तो हमारे हाथ में भी दर्द होता है। क्यों? क्योंकि दीवार से भी क्या होती है, प्रतिक्रिया होती है। तो बच्चों को अच्छी तरीके से समझाया जा सकता है। बहुत बढ़िया टॉपिक है। इसमें हमने सब कुछ तो नहीं, क्योंकि समय कम है तो पूरी बात तो हम नहीं बता पाएंगे, लेकिन आप इसमें और ऐड कर करिएगा। बच्चे को बहुत सरल ढंग से और उदाहरण देकर के आप इसको बहुत प्रभावी बना सकते हैं। बोध प्रश्न, बोध प्रश्न में देखिए नंबर एक, न्यूटन के गति के कितने नियम हैं। नंबर दो, क्रिया प्रतिक्रिया का नियम बताओ। नंबर तीन, जड़त्व किसे कहते हैं। मूल्यांकन प्रश्न नंबर एक, न्यूटन के गति का दूसरा नियम बताओ। नंबर दो, बल का सूत्र बताओ। नंबर तीन, न्यूटन के गति के तृतीय नियम का एक उदाहरण बताओ। निरीक्षण कार्य, जब छात्र श्यामपट्ट कार्य कॉपी में उतार रहे होंगे तब छात्र अध्यापक कक्षा में घूम घूम कर उन, उनकी कॉपियों का निरीक्षण करेंगे। गृह कार्य, न्यूटन के गति के तीनों नियमों को याद करके आना है। नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक, फिर हस्ताक्षर छात्र अध्यापक। इसी के साथ लेसन प्लान समाप्त होता है। धन्यवाद।